गले का डिजाइन बनाने के लिए हमने लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लिया है। कपड़े की लंबाई सत्रह इंच है और कपड़े की चौड़ाई साढ़े बारह इंच है। हमें कपड़े पे इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपका देना है और एक एक इंच की चौड़ाई नापते हुए हमें ऐसे लाइन अप कर देना है। तो जहाँ पे हमने लाइन अप किया है वहाँ पर हमें सिलाई चला देनी है, लेकिन सिलाई हमारा दूसरे कलर के धागे से होना चाहिए, सेम कलर के धागे से नहीं होना चाहिए, जैसा कि कपड़े के कलर का धागा नहीं होना चाहिए। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। तो ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी सिलाई चला लेनी है। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। हमने सारे कपड़े के ऊपर ऐसे सिलाई चला ली है। अब हम कपड़े को उल्टा करेंगे। अब हमें यहाँ से ऐसे लाइन अप करना है। ये देखिए, एक बार ऐसे लाइन अप किया है हमने। अब एक बार हमें यहाँ से ऐसे लाइन अप करना है, जिससे हमारा चौकोर शेप वाला डिज़ाइन आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। जितना हमारा स्केल का चौड़ाई है उतना ही चौड़ाई पे हमने ऐसे लाइन अप किया है। तो आपको भी इसी तरीके से लाइन अप कर लेना है। अब जहाँ जहाँ हमने लाइन अप किया है वहाँ पर हमें सिलाई चला देना है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, सिलाई चलाने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड कर देना है और नीचे के साइड से यहाँ से छः इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। छः इंच की लंबाई पे टिक लगाने के बाद स्केल की सहायता से हम ऐसे तिरछी में लाइन अप कर लेंगे। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ऐसे आपको भी कट कर लेना है कपड़े को। अब हमें इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में लगाकर ज्वाइंट करना है। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में हमें इस लाइन वाले डिज़ाइन को यहाँ पर लगाना है। ये देखिए, ऐसे यहाँ पर लगाना है और इसे अच्छे से हमें पिन अप कर लेना है। अब हम पिन अप कर लेंगे इसे। एक पिन यहाँ पर लगाएंगे, दूसरा पिन यहाँ पे और तीसरा पिन यहाँ पे लगाएंगे। अब जिस शेप में हमारे डिज़ाइन की कटिंग हुई है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे।
अब यहाँ से धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद अब हमें इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमें लेस लेना है। तो हमने रेडीमेड ऐसा लेस लिया है, आपको भी ले लेना है। आपके नज़दीकी सिंगार की दुकानों पे ऐसी लेस मिल जाएगी। लेस में जो हमारा जाली वाला डिज़ाइन बना है उसे हमें निकाल लेना है। फ्लावर वाले डिज़ाइन को हमें लेना है केवल। तो ऐसे हम परफेक्ट शेप में इसकी कटिंग कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद हमें इस लेस को गले की डिज़ाइन में यहाँ पर ऐसे लगाना है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। यहाँ से ऐसे सीधी सिलाई चलानी है हमें। फिर यहाँ से लेस को ऐसे हल्का सा फोल्ड करते हुए तिरछी में लेना है। जैसा कि हमारे डिज़ाइन की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में हमें लेस को फोल्ड करते हुए लगा लेना है और इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। लेस को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए अब फ्लावर के किनारे की साइड में भी ऐसे सिलाई चला लेंगे, जिससे हमारा लेस परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आप डिज़ाइन पे लेस को आसानी से बैठा सकते हैं। तो ये देखिए लेस लगने के बाद हमारा डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब हमें डिज़ाइन में से पिन को निकाल लेना है और कपड़े को बीच में से ऐसे हमें फोल्ड करना है। दोनों साइड का हमारा लेस वाला डिज़ाइन परफेक्ट शेप में फोल्ड होना चाहिए। ये देखिए कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए इसे परफेक्ट शेप में बैठा लें और इसे अच्छे से चेक कर लें कि कहीं भी आपका कपड़ा हल्का सा सुकड़ा हुआ तो नहीं है। ऐसे चेक करने के बाद, अच्छे से कपड़े को फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ से ऐसे तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे और चार इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। अब हम स्केल की सहायता से इसे लाइन अप करेंगे। तो यहाँ से ऐसे लाइन अप करेंगे, फिर यहाँ से लाइन अप करेंगे, फिर एक इंच की यहाँ पे कोने की साइड में लंबाई पे टिक लगाएंगे और इसे हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब जिस शेप में हमने लाइन अप की है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। गोल शेप में डिजाइन की कटिंग करने के बाद अब हमें यहाँ से साढ़े नौ इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। साढ़े नौ इंच की लंबाई पे टिक लगाने के बाद अब हमें दो इंच की चौड़ाई नापनी है ऐसे, और इसे टिक लगाते हुए स्केल की सहायता से लाइन अप कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ऐसे लाइन अप करना है।
अब नीचे की साइड से हम लाइन अप कर लेंगे। फिर यहाँ पे हमें ऐसे तिरछी में लाइन अप कर लेना है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे तो बीच में से हमें ऐसे कट करना है। फिर जो हमने तिरछी में लाइन अप की है उसे कट कर लेना है। अब हम कपड़े को ओपन करेंगे तो ये देखिए ऐसे हमारी डिज़ाइन की कटिंग हुई है। इस कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और इसे अच्छे से पिन अप कर लेंगे। अब ये देखिए यहाँ से आपको कपड़े को ऐसे फोल्ड कर लेना है और इसे पिन अप कर लेना है आपको अच्छे से। दूसरे साइड में भी हम कपड़े को फोल्ड करके पिन अप कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही इजीली हमने डिज़ाइन की कटिंग कर ली है, गले की डिज़ाइन की कटिंग हमने कर ली है। अब इसमें डिज़ाइन बनाने के लिए हम दो इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ कपड़ा लेंगे। कपड़े को दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अगर आपको उरेबी कपड़े की कटिंग करने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इसकी लंबाई नापनी है तो हम पाँच इंच की लंबाई नापकर यहाँ से कट कर लेंगे। अब हम इसे फोल्ड करके इसकी डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हमें इसे इस्त्री करना है। तो इस्त्री करते समय हम इस चौड़ी पट्टी को ऐसे घुमाते हुए अच्छे से गोल शेप वाला डिज़ाइन बना लेंगे। इस्त्री की सहायता से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। सेम साइज का आपको ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए हमने ऐसी ढेर सारी डिज़ाइन तैयार कर ली है। हमें एक लंबा सा चौड़े से कपड़े के ऊपर बाकरम को चिपका देना है। बाकरम की लंबाई बारह इंच और इसकी चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है। ये देखिए हमने कपड़े पे बाकरम को चिपका दिया है अच्छे से, आपको भी चिपका देना है। और ऊपर की साइड से कपड़े को आपको ऐसे फोल्ड करना है डेढ़ इंच की लंबाई नापते हुए। फिर यहाँ से ऐसे फोल्ड करते हुए इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें इसमें डिज़ाइन को ऐड करना है। तो ये रहा हमारा डिज़ाइन। डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और डिज़ाइन के किनारे की साइड में हमें सिलाई चला लेना है। एक के बाद एक हमें सारे डिज़ाइन को एक दूसरे में ज्वाइंट कर देना है। तो ये देखिए हमने चार डिज़ाइन लगाए हैं इसमें। अब यहाँ से धागे को कट करेंगे और फिर से हम यहाँ पे डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे बीच में लगाएंगे। दो डिज़ाइन के बीच में हमें ऐसे लगाना है इस डिज़ाइन को, जिससे हमारे डिज़ाइन में बहुत ही सुंदर और एक नया लुक आ जाएगा।
अब हम इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, डिज़ाइन को हमेशा के लिए परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें डिज़ाइन के ऊपर ऐसे सिलाई चला देना है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही ईजिली तैयार कर सकते हैं और इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद सेम साइज का हमें ऐसा एक और डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारा दूसरा डिज़ाइन भी तैयार हो चला है। अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई नौ इंच है। तीन इंच की लंबाई नापते हुए यहाँ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। कपड़े के ऊपर डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाकर इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन के दूसरे साइड में हम दूसरे वाले डिज़ाइन को ऐसे लगा लेंगे। एक इंच की चौड़ाई के दूरी पे हमें ऐसे डिज़ाइन को लगाना है। बीच में हमारा एक इंच का गैप होना चाहिए। ये देखिए ऐसे। अब हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे, जिससे हमारा दोनों डिज़ाइन अच्छे से ज्वाइंट हो जाएगा। अब हमें इस डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में लगाना है। दोनों डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए अब हम यहाँ से डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाना है। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय कपड़े को और डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगा और आपके डिज़ाइन पे सिलाई भी बहुत ही ईजिली हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने पे हमारा डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम डिज़ाइन को उल्टा करेंगे और दो इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ कपड़ा लेंगे हम। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करके गले के डिज़ाइन में यहाँ पर लगाना है। जिस शेप में हमारे गले की कटिंग हुई है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। थोड़ा सा हमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है। ये देखिए, यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े में हल्का सा सिलाई चला के कट कर लेंगे। अब हम कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और जिस शेप में हमारे गले की कटिंग हुई है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखिए कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और जो आगे की साइड में हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है उसे हमें हल्का सा फोल्ड करना है। तो ये देखिए, इतना हम फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे।
सेम स्टेप को फॉलो करते हुए हमें गले की दूसरे साइड में भी ऐसी सेम चौड़ी पट्टी वाली डिजाइन तैयार कर लेनी है। लेस में से जो हमने जाली वाले डिजाइन निकाले थे फ्रेंड, उसमें से हमें ये किनारे के साइड में पतली वाली डोरी जैसी डिजाइन को निकाल लेना है। ये देखिए, ऐसे हम अच्छे से डोरी वाले डिजाइन को निकाल लेंगे। अब हमें इस डोरी वाले डिजाइन को गले की डिजाइन में ऐसे डाल देना है। ये देखिए, दूसरे साइड में भी हम डोरी को डाल देंगे गले की डिजाइन में ऐसे। अब हमें डोरी में फुलैना लगाना है। तो फुलैना लगाने के लिए गले की डिजाइन की कटिंग करते समय ये जो हमारा कपड़ा बचा था उसमें हम ऐसे डोरी को लगा के फुलैना बना लेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमें अच्छे से डोरी को लगाकर इसके ऊपर सिलाई चला देना है। अब कपड़े को सीधा करते हुए यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। दूसरे वाले डोरी में भी हम फुलैना बना लेंगे ऐसे। अब इसे सीधा करते हुए यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। तो फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चला है। आपको हमारी डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching.